हेलो एवरीवन, बहुत बार ऐसा होता है कि जब हमें कोई disrespect करता है तो हम जाने अनजाने में कुछ ऐसा बोल देते हैं या कुछ ऐसा कर देते हैं जिसमें नुकसान हो जाता है या हमारे रिश्ते खराब हो जाते हैं। तो हमारे लिए ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है कि जब भी कोई हमें disrespect करता है तो हमें उस सिचुएशन को हैंडल कैसे करना है। तो आइए आज हम कुछ ऐसी वैल्यूएबल इंसाइट्स की बात करते हैं। तो first is directly confront them. जब कभी भी आपको कोई disrespect करता है तो आपको डायरेक्टली और कॉन्फिडेंटली उन्हें एड्रेस करना होगा। आपको उन्हें क्लियरली एक्सप्लेन करना होगा कि why it is not acceptable और आप ये चीज़ें टॉलरेट नहीं कर सकते बार बार। Second is use assertive language. जब कभी भी आपको कोई disrespect करता है तो आपको कम्युनिकेट करना होगा अपनी बाउंड्रीज और अपनी एक्सपेक्टेशंस के बारे में। आपको उन्हें क्लियरली बताना होगा कि आप उनसे कैसा ट्रीटमेंट चाह रहे हैं। थर्ड है स्पेसिफाई कॉन्सिक्वेंसेस। अगर आपको कोई disrespect करता है तो आपको क्लियरली एक्सप्लेन करना होगा कि ऐसे बिहेवियर के आउटकम्स क्या आ सकते हैं और अगर ये कंटिन्यू रहेगा तो आपको भी कुछ एक्शंस इसके लिए लेने पड़ेंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट है रिमेन composed. जब कभी भी आपको कोई disrespect करता है तो आपको अपने कंट्रोल में रहना होगा, आपको उन्हें रिएक्ट नहीं रिस्पॉन्ड करना होगा और अगले इंसान को ये तो बिल्कुल नहीं पता चलना चाहिए कि इसका असर आपकी इमोशनल स्टेट पर भी पड़ रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है एक्सप्रेसिंग your disappointment. जब कभी भी ऐसा होता है कि आपको कोई disrespect करता है तो आपको अपनी फीलिंग्स को उनके साथ बैठ के कामली share करना होगा। आपको ये बताना होगा कि ये चीज़ ने आपको हर्ट करा है और आप इससे डिसअपॉइंटेड हैं, ताकि वो इंसान अपने एक्शंस पे, अपने बिहेवियर पे काम कर सके। तो ये कुछ तरीके हैं जिनसे हम ऐसी क्रिटिकल सिचुएशंस को मोर इफेक्टिवली हैंडल कर सकते हैं। Thank you.